Hello friends, this is Khayati Sethi. Welcome to your own YouTube channel Satguru Institute. I hope you all are fine. So friends, आज हम करेंगे मेन कोर्स बुक का lesson number 7, The Making of the Earth, which is written by Jawaharlal Nehru. So friends, last video में हमने लेसन नंबर 6 द होम कमिंग को कंप्लीट कर लिया था। जिन्होंने अभी तक लेसन 6 नहीं किया वो कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So friends, प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। आप टेलीग्राम पर SATGURU INSTITUTE चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इस चैनल पर आपको सभी चैप्टर्स की वीडियोस के लिंक और चैप्टर्स की पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी। आप SATGURU INSTITUTE को इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की video. The Making of the Earth, brief introduction to the chapter. This chapter is an extract from Nehru's letters from a father to his daughter. So friends, जैसे कि आप सबको पता है कि ये जो चैप्टर है जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा लिखा गया है। So friends, जो नेहरू जी थे वो हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे। इसके अलावा वो बहुत ही अच्छे लेखक भी थे। उनकी एक प्रसिद्ध रचना है letters from a father to his daughter, एक पिता द्वारा अपनी बेटी को लिखे गए पत्र। So friends, ये जो चैप्टर है The Making of the earth, ये चैप्टर उन्हीं के द्वारा लिखी गई प्रसिद्ध रचना letters from a father to his daughter का एक छोटा सा अंश है। He wrote these letters to his daughter in the summer of 1928 when she was at Mussoorie. उन्होंने ये लेटर्स अपनी बेटी को तब लिखे जब उनकी बेटी गर्मियों में 1928 में मसूरी में थी। In this chapter, Nehru defines the solar system to which our earth belongs. So friends, इस चैप्टर में नेहरू जी ने सौर मंडल को परिभाषित किया है, सौर मंडल का वर्णन किया है जिसके साथ हमारी धरती संबंध रखती है। He differentiates between a planet and a star. उन्होंने ग्रह और तारे के बीच में अंतर भी बताया है। He talk of the breaking away of the earth from the sun and the breaking away of the moon from the earth. Nehru ji ने इस पाठ में पृथ्वी का सूर्य से और चंद्रमा का पृथ्वी से अलग हो जाने के बारे में भी बताया है। He also talk about the gradual cooling of the earth and the moon and the formation of the great oceans. इसके अलावा नेहरू जी ने धरती और चंद्रमा का धीरे-धीरे ठंडा हो जाना और बड़े-बड़े महासागरों के निर्माण के बारे में भी बताया है। So friends, संक्षेप में हम कह सकते हैं कि इस पाठ में सौर मंडल के बारे में हम पढ़ेंगे। तो चलिए आगे देखते हैं।
The making of the earth. So friends, यहाँ से नेहरू जी अपनी बेटी को लेटर लिखना शुरू करते हैं। वो अपनी बेटी को लिखते हैं, you know that the earth goes round the sun and the moon goes round the earth. So friends, Nehru ji अपनी बेटी को लिखते हैं कि तुम जानती हो कि धरती सूरज के चारों ओर चक्कर लगाती है और चंद्रमा धरती के चारों ओर चक्कर लगाता है। You know also perhaps that there are several other bodies which like the earth go round the sun. शायद तुम ये भी जानती हो कि धरती की तरह ही कई ऐसी और बॉडीज हैं जो सूरज के चारों ओर चक्कर लगाती हैं। All these including our earth are called planets of the sun. धरती समेत इन सभी बॉडीज को हम प्लैनेट्स ऑफ द सन, सूर्य के ग्रह कहते हैं। The moon is called a satellite of the earth because it hangs on to it. जो चंद्रमा है वो धरती का उपग्रह है क्योंकि चंद्रमा धरती के साथ लटका हुआ है। The other planets have also got their satellites. जो अदर प्लैनेट्स हैं, जो दूसरे ग्रह हैं, उनके भी अपने अपने उपग्रह हैं। The sun and the planets with their satellites form a happy family. सूर्य और प्लैनेट्स के अपने अपने उपग्रह हैं, अपनी अपनी सैटेलाइट्स हैं, जिनके साथ वो अपना एक खुशहाल परिवार, एक हैप्पी फैमिली बनाते हैं। This is called the solar system. इसे हम सोलर सिस्टम कहते हैं, सौर मंडल कहते हैं। Solar means belonging to the sun. Solar का मतलब होता है सूर्य से संबंधित, सूर्य से जो भी संबंध रखता है उसे सोलर कहा जाता है। And the sun being the father of all the planets, the whole group is called the solar system. और सूर्य सभी ग्रहों का पिता है, सभी प्लैनेट्स का फादर है, इसी कारण इस पूरे समूह को, इस ग्रुप को हम सौर मंडल कहते हैं, सोलर सिस्टम कहते हैं। So friends, जैसे कि आप सबको पता है कि सोलर सिस्टम में एट प्लैनेट्स हैं, आठ ग्रह हैं, जिनमें से एक प्लैनेट है अर्थ यानी कि धरती, जिसका उपग्रह है चंद्रमा। जो चंद्रमा है वो धरती के चारों ओर चक्कर लगाता है। So friends, जैसे धरती का उपग्रह हैं वैसे ही जो प्लैनेट्स हैं उनके भी अपने अपने उपग्रह हैं, जिनके साथ मिलकर वो अपना एक खुशहाल परिवार बनाते हैं, हैप्पी फैमिली बनाते हैं। और जो सूरज है वो इन सभी ग्रहों का पिता है, इस वजह से इस पूरे समूह को सौर मंडल कहा जाता है, सोलर सिस्टम कहा जाता है। So friends, आगे नेहरू जी अपनी बेटी को लिखते हैं, at night you see thousand of stars in the sky. वो अपनी बेटी को लिखते हैं कि रात को तुम आकाश में हजारों तारे देखती होगी।
Only a few of these are the planets and these are really not called stars at all. इनमें से कुछ ही ग्रह होंगे, कुछ ही प्लैनेट्स होंगे और वास्तव में इन्हें हम तारे बिल्कुल भी नहीं कह सकते। Can you distinguish between a planet and a star? क्या तुम ग्रह और तारे के बीच अंतर कर सकती हो? The planets are really quite tiny like our earth compare to the stars. So friends, जो नेहरू जी हैं वो अपनी बेटी को आगे लिखते हैं कि जो ग्रह हैं, जो प्लैनेट्स हैं, वो तारों की तुलना में, स्टार्स की तुलना में धरती की तरह ही काफ़ी छोटे हैं। But they look bigger in the sky, लेकिन आकाश में वो बड़े दिखाई देते हैं। Because they are much nearer to us, क्योंकि वो हमारे बहुत नज़दीक हैं, हमारे बहुत पास हैं, इसीलिए वो हमें बहुत बड़े दिखाई देते हैं। Just as the moon which is in reality quite a baby looks so big because it is quite near to us. जिस तरह से चंद्रमा हमें बहुत बड़ा दिखाई देता है क्योंकि वो हमारे बहुत निकट है, बहुत पास है, नज़दीक है, लेकिन वास्तव में चंद्रमा एक छोटे बच्चे की तरह है। वैसे ही जो प्लैनेट्स हैं वो हमें बड़े दिखाई देते हैं लेकिन वो काफ़ी छोटे हैं। But the real way to distinguish the stars from the planets is to see if they twinkle or not. लेकिन ग्रहों और तारों का अंतर करने का असली तरीका यही देखना है कि वे टिमटिमाते हैं या नहीं। Stars twinkle, planets do not. तारे टिमटिमाते हैं जबकि ग्रह नहीं टिमटिमाते। That is because the planets only shine. ऐसा इसीलिए क्योंकि ग्रह सिर्फ चमकते हैं। Because they get the light of our sun, क्योंकि उन्हें हमारे सूरज का प्रकाश मिलता है, हमारे सूरज की रोशनी मिलती है। It is only the sunshine on the planets और the moon that we see. ग्रह और चंद्रमा पर सिर्फ सूरज का प्रकाश होता है जिसे हम देखते हैं। The real stars are like our sun. असली तारे हमारे सूरज की तरह होते हैं। They shine of themselves because they are very hot and burning. वह स्वयं में चमकते हैं क्योंकि वो गर्म होते हैं और जल रहे होते हैं। In reality our sun itself is a star. वास्तव में सूरज अपने आप में एक तारा है। Only it looks bigger as it is nearer. सिर्फ हमें बड़ा दिखाई देता है क्योंकि वो हमारे बहुत नज़दीक है। And we see it is as a great ball of fire. और हम सूरज को आग के बड़े गोले के तौर पर देखते हैं। So our earth belongs to the family of the sun, the solar system. तो हमारी पृथ्वी सूर्य के परिवार से संबंधित है, सौर मंडल से संबंध रखती है। We think the earth is very big and it is big compare to our tiny selves. So friends, हम सोचते हैं, हमें लगता है कि जो धरती है, जो पृथ्वी है, वो बहुत बड़ी है और वास्तव में पृथ्वी हमारे छोटे जीवों की तुलना में बड़ी है।
It takes weeks and months to go from one part of it to another, even in a fast train or steamer. तेज ट्रेन या स्टीमर में भी धरती के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक जाने के लिए कई हफ्तों और महीनों का समय लगता है। यानी कि जो हमारी धरती है वो इतनी ज़्यादा बड़ी है। But although it seems so big to us, it is just like a speck of dust hanging in the air. हालांकि ये हमें इतनी बड़ी लगती है, लेकिन ये हवा में लटकती धूल के कण की तरह है। The sun is millions of miles away. सूरज हमसे लाखों मील दूर है। And the other stars are even further away. और दूसरे तारे तो और भी दूर हैं। Astronomers, those people who study the stars, tell us that long, long ago the earth and all the planets were part of the sun. So friends, जो एस्ट्रोनॉमर्स हैं यानी कि खगोलविद, जो तारों का अध्ययन करते हैं, स्टार्स की स्टडी करते हैं, वो हमें बताते हैं कि बहुत पहले पृथ्वी और सभी ग्रह सूर्य का हिस्सा थे, सूर्य का अंश थे। The sun was then as it is now a mass of flaming matter terribly hot. सूरज उस समय यानी कि तब भी अब की तरह ही ज्वलित पदार्थ यानी कि जलते हुए पदार्थ का पिंड है, जलते हुए पदार्थ का पुंज है जो कि बहुत गर्म है। Somehow little bits of the sun got loose and they shot out into the air. किसी ना किसी तरह से सूरज के छोटे-छोटे टुकड़े उससे अलग हो गए, ढीले हो गए और वह हवा में उड़ गए। But they could not wholly get rid of their father the sun. So friends, जो सूरज के छोटे-छोटे टुकड़े थे वो अपने पिता सूरज से अलग तो हो गए, लेकिन वो अपने पिता से पूरी तरह से छुटकारा नहीं पा सके। It was as if a rope was tied to them and they kept whirling round the sun. So friends, ये ऐसा था जैसे कोई रस्सी उनके साथ बंधी हो और वह अपने पिता सूरज के चारों ओर चक्कर काटने लगे। This strange force which I have compared to a rope is something which attracts little things to great. So friends, Nehru ji अपनी बेटी को आगे लिखते हैं कि ये जो अजीब ताकत है जिसकी तुलना मैं रस्सी से कर रहा हूँ, ये एक ऐसी चीज़ है जो छोटी चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करती है।
It is the force which makes things fall by their weight. ये एक ऐसी ताकत है, एक ऐसा बल है जो चीज़ों को अपने वजन, अपने भार पर गिरने के लिए मजबूर कर देता है। The earth being the biggest thing near us attracts everything we have. So friends, जो धरती है, पृथ्वी है, हमारे पास सबसे बड़ी चीज़ है। हमारे पास मौजूद हर चीज़ को धरती अपनी ओर आकर्षित करती है। In this way our earth also shoot out from the sun. So friends, इस तरह से हमारी पृथ्वी भी सूरज से बाहर निकली। It must have been very hot with terribly hot gases and air all around it. So friends, यहाँ पर नेहरू जी धरती की बात कर रहे हैं। वो बता रहे हैं कि धरती की चारों ओर भयानक गर्म गैसों और हवा के साथ जरूर ही धरती बहुत गर्म रही होगी। But as it was very much smaller than the sun, it started to cool. लेकिन जैसे कि धरती सूरज की तुलना में काफ़ी छोटी थी, वह जल्दी ही ठंडी होने लगी। The sun also is getting less hot, but it will take millions of years to cool down. So friends, जो सूरज है वो भी कम गर्म हो रहा है, लेकिन इसे ठंडा होने में लाखों साल अभी लगेंगे। The earth took much less time to cool. धरती ने ठंडा होने में बहुत कम समय लिया है। When it was hot, of course nothing could live on it. So friends, Nehru ji हमें बता रहे हैं कि जब धरती गर्म थी तो निश्चित रूप से ही इस पर कोई भी नहीं रह सकता था। नो मैन और एनिमल, ना ही कोई मनुष्य और ना ही कोई जानवर, और प्लांट और ट्री, ना ही कोई पौधा और ना ही कोई पेड़। Everything would have been burnt up then. तब सब कुछ भस्म हो जाता, जल जाता। Just as a bit of the sun shoot out and became the earth, so also a bit of the earth shoot out and became the moon. So friends, जिस तरह से सूरज का एक टुकड़ा सूरज से अलग हो गया और वह पृथ्वी बन गया, वैसे ही पृथ्वी का एक टुकड़ा उससे अलग हो गया और वह चंद्रमा बन गया। Many people think that the moon came out of the great hollow which is now the Pacific Ocean between America and Japan. So friends, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि जो चंद्रमा है वो अमेरिका और जापान के बीच स्थित प्रशांत महासागर के विशाल गड्ढे से बाहर निकला है, जबकि चंद्रमा पृथ्वी का एक टुकड़ा था जो कि उससे अलग हो गया और वह पृथ्वी का उपग्रह बन गया, जिसे अब चंद्रमा के नाम से जाना जाता है।
So the earth started to cool. इस तरह से पृथ्वी ठंडी होने लगी। It took a long time over it. पृथ्वी को ठंडा होने में काफ़ी लंबा समय लगा। Gradually the surface of the earth became cooler, although the interior remained very hot. हालांकि धरती का आंतरिक भाग काफ़ी गर्म रहा, लेकिन धरती की सतह, धरती का सरफेस धीरे-धीरे ठंडा हो गया। Even now if you go down a coal mine it becomes hotter and hotter as you go down. So friends, Nehru ji बताते हैं कि अब भी अगर आप कोयले की खान में जाते हो तो जैसे जैसे आप नीचे जाते हो वैसे वैसे गर्म और अधिक गर्म होता जाता है। Probably if you could go down deep enough inside the earth you would find it red hot. So friends, यहाँ पर नेहरू जी कह रहे हैं कि अगर आपके लिए धरती के अंदर काफ़ी गहराई तक जाना संभव है तो आप धरती को लाल गरम पाएंगे। The moon also started to cool and because it was much smaller than even the earth, चंद्रमा भी ठंडा होने लगा और क्योंकि ये पृथ्वी की तुलना में बहुत छोटा था, it cooled more quickly than the earth. चंद्रमा धरती की तुलना में काफ़ी तेजी से ठंडा हुआ। It looks delightful cool, does it not? So friends, यहाँ पर नेहरू जी अपनी बेटी से पूछ रहे हैं कि ये प्रसन्नतापूर्वक ठंडा दिखाई दे रहा है या नहीं। It is called the cold moon. इसे शीत चंद्रमा कहा जाता है। Perhaps it is full of glaciers and ice fields. शायद ये हिम नदी और बर्फ के मैदानों से भरा हुआ है, इसीलिए इसे शीत चंद्रमा कहा जाता है। When the earth cooled, all the water vapour in the air condensed into water. So friends, जब पृथ्वी ठंडी हो गई तो हवा में मौजूद सभी जल वाष्प कण पानी में घुल गए and probably came down as rain, और शायद बारिश के रूप में नीचे आ गए। It must have rained a tremendous lot then. So friends, जब सभी जल वाष्प कण पानी में घुलकर बारिश के रूप में नीचे आए होंगे तब भयानक बारिश हुई होगी। All this water filled the great hollows in the earth, और इस बारिश के पानी ने धरती के सभी विशाल गड्ढों को भर दिया। And so the great oceans and seas were formed, और इस तरह से विशाल महासागरों और समुद्रों का निर्माण हुआ।
As the earth became cooler and the oceans also became cooler, it became possible for living things to exist on the earth's surface or in the sea. So friends, जैसे जैसे पृथ्वी और महासागर ठंडे होते गए, वैसे वैसे पृथ्वी की सतह पर या समुद्र में जीवित चीज़ों के लिए रहना संभव हो गया। So friends, यहाँ पर हमारा lesson number 7 The Making of the earth complete होता है। नेक्स्ट video में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। So friends, अगर आपको video अच्छी लगे तो प्लीज़ video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। आप टेलीग्राम पर SATGURU INSTITUTE चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आप SATGURU INSTITUTE को इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching this video. Keep watching Satguru Institute.